क्या आप जानते हैं कि आपकी एक गलती की वजह से आपकी पूजा असफल हो जाती है, या यूँ कहें आपकी एक मायूसी या एक अज्ञान आपके सभी सत्कर्मों को ख़त्म कर देता है या उसका फल नहीं मिलता है। और वो है दस दिक्पाल। आपको पता भी नहीं होगा कि आप हवन करते हैं, आप आहुति देते हैं, आपने अपने इष्ट को पूर्ण तरह से अच्छी हवन सामग्री के साथ पूरी तरह से हवन दिया, लेकिन हवन देने के बावजूद भी आपके कार्य नहीं बनते। कई बार आप पाएंगे कि आपने पूजा की, आराधना की, भोग चढ़ाया, लेकिन फिर भी आपका कार्य नहीं हुआ। उसके पीछे कारण है दस दिक्पाल। दस दिक्पाल अर्थात दस दिशाओं पे वास करने वाले दस देवता। उसमें है इंद्र, अग्नि, यम, नैऋत्य, वरुण, वायु, कुबेर, ईश्वर, अनंत और ब्रह्मा। ये दसों दिशाओं पे स्थापित है। दस दिशाओं का अर्थात है उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम और इन चारों के कोने, और बाकी दो दिशाएं हैं आसमान और धरती। धरती अर्थात पाताल लोक। अब प्रॉब्लम क्या होता है, जब भी आप मंदिर जाते हैं या देवी का दर्शन करते हैं या देवी को भोग चढ़ाते हैं या आप हवन करते हैं, आपने आहुतियाँ दे दी, आपने देवी को भोग चढ़ा दिया, लेकिन वो भोग, वो आहुति आपकी देवी या आपके देवता तक पहुंच नहीं पाती है। उसके पीछे कारण है कि उनकी रक्षा के लिए या उनके दसों दिशाओं पे दस दिक्पाल होते हैं। ये तो बात वही हो गई कि आप किसी बड़े ऑफिस में गए और आपको साहब को मिलना है, या कलेक्टर ऑफिस में आप गए, आपको कलेक्टर को मिलना है, लेकिन कलेक्टर को मिलने के पहले आपको उनके असिस्ट-, असिस्टेंट से मिलना होगा, उनके क्लर्क से मिलना होगा। और क्लर्क पहले पूछेगा आपका क्या काम है। अगर क्लर्क ने आपका संदेश कलेक्टर को दिया तभी आपका संदेश वहाँ पहुँचेगा, आप डायरेक्ट नहीं जा सकते। ऐसे ही दस दिक्पाल है। तो सर्वप्रथम ध्यान रखें, आप कभी भी किसी भी मंदिर में भोग चढ़ाए या आप हवन दे, किसी देवी के नाम से हवन करें, तो अंत में आप दस दिक्पाल के दस भोग अवश्य दें या दस दिक्पाल के दस आहुतियाँ अलग से दें। इससे क्या होगा, दस दिक्पाल प्रसन्न होंगे और आपका भोग या आपकी हवन की आहुतियाँ जल्द ही पहुँचाएंगे। और एक बार उन्होंने अगर आपका भोग या आपकी हवन की आहुतियाँ पहुँचा दी तो उसका लाभ ये होगा कि आपकी जो भी मुराद है या आपके जो भी संकल्प है, आपकी जो भी इच्छाएं हैं, उनकी पूर्ति होगी। तो अगर आपको इच्छाओं की पूर्ति करनी है, आपको सफलता प्रदान करनी है, विजयी होना है, आपके सभी कार्य सिद्ध करने हैं, तो हर हवन के अंत में दस दिक्पाल को हवन अवश्य दें।
अर्थात दसों दिक्पाल का आह्वान करके उनको हवन दे और प्रार्थना करे कि हे दसों दिक्पाल, मैं जिस संकल्प के साथ, जिस उद्देश्य के साथ ये हवन किया हूँ उसकी पूर्ति कराना, और जिस इष्ट का मैंने हवन किया, जिस देवी या देवता का हवन किया है, उनका नाम लेकर के कि आप उन तक मेरा संदेश पहुंचाना और मेरा कार्य सिद्ध करना। ऐसे ही आप कोई कभी भोग चढ़ाते हैं तो अंत में दस दिक्पाल का भोग भी चढ़ाना अनिवार्य है। इससे वो प्रसन्न होंगे और आपका कार्य करने के लिए वो तत्पर हो जाएंगे। तो इस सिद्धांत को सदा याद रखें कि किसी भी पूजा के अंत में दस दिक्पाल को अवश्य याद करना और उनके नाम से आहुति, हवन या कम से कम एक अगरबत्ती अगर जलाते हैं तो उससे आपका लाभ मिल, मिलता है और आपका कार्य जल्दी संपन्न होता है।